राजस्थान में विधानसभा चुनाव होने में अब कुछ महीने ही बचे हैं। अब ऐसे में प्रदेश की चर्चित पार्टियाँ अपना खाका तैयार कर रही हैं कि आने वाले विधानसभा चुनाव कैसे कामयाबी मिले। वैसे आपको बता दें कि भारत में यात्रा निकालना कोई आज की बात नहीं है, लेकिन अब यात्रा निकालना आसान और आम हो गया है, क्योंकि भाजपा ने भी राजस्थान में राजनीतिक यात्रा निकालने का प्लान बना लिया है। आने वाली दो तारीख प्रदेश के चार बड़े धार्मिक स्थलों से परिवर्तन यात्रा शुरू करने वाली है, ताकि एक बार फिर पूर्ण बहुमत से सत्ता में वापस आ सके। लेकिन पहले ये जान लेते हैं कि इस फॉर्मूले के पीछे की कहानी आखिर क्या है। दरअसल साल 1990 और उन्नीस सौ तिरानवे में भाजपा ने प्रदेश में तत्कालीन मुख्यमंत्री भैरव सिंह शेखावत के नेतृत्व में सरकार बनाई थी, लेकिन तब भाजपा को 200 में से अपने अकेले दम पर 101 सीटों का पूर्ण बहुमत कभी नहीं मिला था। उन्नीस सौ अट्ठानवे के चुनाव में भाजपा बुरी तरह से हार गई और कुल 36 सीटों पर सिमट गई। वहीं कांग्रेस ने साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में एक सौ छप्पन सीटें हासिल की थी, लेकिन अगस्त 2002 में शेखावत उपराष्ट्रपति बनकर सक्रिय राजनीति से अलग हो गए। भाजपा के सामने पुनः सत्ता में वापसी करना एक बहुत बड़ी चुनौती बन गई थी। तब तत्कालीन केंद्रीय मंत्री व सांसद वसुंधरा राजे को भाजपा ने 2002 में प्रदेश अध्यक्ष बनाकर राजस्थान भेजा। तब भाजपा ने राजे के नेतृत्व में जो यात्रा निकाली थी उसका नाम था परिवर्तन यात्रा। लगभग एक साल तक प्रदेश के सभी 200 सीटों के इलाकों में यात्रा निकाली गई। दिसंबर 2003 में भाजपा को पहली बार 101 के जादुई आंकड़े से भी ज्यादा 120 सीटें नसीब हुई। इसके बाद भाजपा ने 2004 के लोकसभा चुनाव में भी 25 में से 21 सीटें जीती। बता दें कि साल 2008 में भाजपा की हार हुई और कांग्रेस ने बिना पूर्ण बहुमत के भी सरकार बना ली। उस सरकार के खिलाफ साल 2013 में भाजपा ने राजे के ही नेतृत्व में एक बार फिर सुराज संकल्प यात्रा के नाम से यात्रा निकाली। यह यात्रा प्रदेश के सभी 200 सीटों पर गई और दिसंबर 2013 में भाजपा ने राजस्थान में रिकॉर्ड बहुमत 200 में से एक सीट हासिल किया। इसके बाद ही भाजपा ने लोकसभा चुनाव में 2014 में सभी 25 सीटों पर जीत दर्ज की थी। भाजपा चाहती तो किसी भी एक बड़े नेता या प्रदेश अध्यक्ष के नेतृत्व में भी यात्रा निकाल सकती थी। भाजपा ने सत्ता में आने के लिए यात्रा का पुराना फॉर्मूला अपनाया, लेकिन उसकी रणनीति बदल दी। राजनीतिक विशेषज्ञों के अनुसार इस रणनीति के पीछे तीन बड़े कारण हैं। पहला है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिनके चेहरे के साथ आगामी चुनाव में जाने के लिए कोई संकोच नहीं करेगा, क्योंकि जनता भरपूर भरोसा करती है। दूसरा यह है कि कोई भी दल कितना भी अनुशासित हो, लेकिन अंदर कोई न कोई गुटबाजी चल रही होती है।
इसलिए पार्टी ने इस बार तय किया कि चुनाव बिना सीएम फेस के साथ लड़ा जाएगा। और तीसरा यह है कि परिवर्तन यात्रा बाकी आने वाले वक्त में पता चलेगा कि बदलाव, परिवर्तन और रणनीति में कौन सा तीर सही जगह जाके लगेगा, ये आने वाला विधानसभा चुनाव तय करेगा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।